नमस्कार मित्रों, मैं डॉक्टर सुनीता विवेक इस video में पाठ्य सामग्री लेकर प्रस्तुत हुई हूँ, जो विशेषकर BU BSc second semester Hindi पाठ्यक्रम के पठन पाठन में सहायक होगी। छात्र इस प्रारूप का अनुसरण उत्तर लिखने के लिए कर सकते हैं। कविता का नाम है सहर्ष स्वीकारा है, कवि गजानन माधव मुक्तिबोध हैं। इस video में पाठ्य सामग्री है कवि परिचय, सारांश, कविता की विशेषता एवं प्रश्नोत्तर। सर्वप्रथम हम कवि परिचय पढ़ेंगे। कवि गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले के श्योपुर नामक स्थान पर सन 1917 में हुआ। सन उन्नीस सौ चौवन में इन्होंने नागपुर विश्वविद्यालय से एमए हिंदी करने के बाद राजनांदगांव डिग्री कॉलेज में अध्यापन कार्य आरंभ किया। आपने अध्यापन, लेखन एवं पत्रकारिता सभी क्षेत्रों में अपनी योग्यता, प्रतिभा एवं कार्यक्षमता का परिचय दिया। आपको जीवन पर्यंत संघर्ष सहना पड़ा और संघर्षशीलता ने चिंतनशील एवं जीवन के प्रति नए दृष्टिकोण प्रदान किए। सन उन्नीस ईस्वी में महान चिंतक, दार्शनिक, पत्रकार, सजग लेखक तथा कवि ने इस संसार से विदा ली। आपकी रचनाएं कविता संग्रह चांद का मुंह टेढ़ा है, भूरी भूरी खाक धूल, आलोचना, कामायनी एक पुनर्विचार, नई कविता का आत्मसंघर्ष, नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, समीक्षा समीक्षा की समस्याएं, एक साहित्यिक की डायरी। कथा साहित्य है काठ का सपना, विपात्र, सतह से उठता आदमी, भारत इतिहास और संस्कृति। और आपकी भाषा शैली भी कुछ विशेष ही है। भाषा की उत्कृष्टता आपका विशेष गुण रहा है। भावों के अनुरूप शब्द गढ़ना और सजाकर उन्हें भाषा में प्रयुक्त करना भाषा सौंदर्य की अनोखी विशेषता है। तत्सम शब्दों के साथ साथ उर्दू, अरबी और फारसी के शब्दों का सुंदर प्रयोग किया है। अब हम कविता का सारांश की ओर बढ़ते हैं। कवि कहते हैं कि मेरे जीवन में जो कुछ भी है, चाहे वह गरीबी, दुख, परेशानियां या कैसी भी असमानता हो, यह मुझे सहर्ष स्वीकार है। मुझे जो कुछ भी मिला है वह तुम्हारा दिया हुआ है तथा तुम्हें प्यारा है, अर्थात जो प्रभु को प्यारा है मैं उसमें खुश हूँ। मुझे अपनी स्थिति पर भी गर्व है क्योंकि मैं उसे प्रभु का प्रसाद मानता हूँ। मैं अपनी अभावग्रस्त स्थिति पर आत्मसम्मान के साथ खड़ा हूँ। गरीबी, विचार वैभव, गंभीर अनुभव, दृढ़ता, भावनाएं आदि सब पर तुम्हारा प्रभाव है, अर्थात अपनी गरीबी से उसे कोई परेशानी नहीं है, कोई अभाव उसे नहीं परेशान करता है, क्योंकि उसे इस अदृश्य सत्ता पर पूरा विश्वास है कि जो मेरे पास है वह भगवान को प्यारा है, उसी ने मुझे दिया है। मैं गरीब हूँ किंतु आत्मसम्मान का धन मेरे पास है। गरीबी पर मुझे गर्व है, गर्व है मुझे गरीबी पर।
तुम्हारे साथ मेरा न जाने कैसा संबंध है, नाता है कि मैं जितना भी भावनात्मक रूप से कठोर होने का प्रयास करता हूँ, ये भावनाएँ उतनी ही अधिक उमड़ती रहती हैं। ऐसा लगता है जैसे मेरे भीतर तुम्हारे प्रेम रूपी मीठे पानी का झरना लगातार बहता रहता है और तुम्हारा चेहरा मेरे ऊपर धरती पर चाँद के समान अपनी क्रांति, कांति बिखेरता रहता है। कवि प्रार्थना करते हैं, तुम्हें अगर मैं भूल जाऊँ तो इतनी कठोर सजा देना कि मैं तुम्हें भूल जाना ही भूल जाऊँ। किंतु अंत में कवि दूर जाना भी चाहते हैं और कहते हैं कि मैं तुम्हारे प्रभाव से दूर जाना चाहता हूँ क्योंकि मैं भीतर से दुर्बल पड़ने लगा हूँ, क्योंकि कवि का अभिमान, अभिमानी मन प्रभु से इतना अधिक संरक्षण लेना नहीं चाहता कि उसका अस्तित्व ही न रहे। आगे हम पढ़ते हैं, यहाँ स्पष्ट है कि प्रभु को भूलना बिल्कुल नहीं चाहता है, किंतु अधिक संरक्षण से बचना चाहता है। अपने व्यक्तित्व का विकास स्वयं करना चाहता है, क्योंकि वह जीवन की चुनौतियों का सामना स्वयं करना चाहता है। तुम ही मुझे दंड दो ताकि मैं दक्षिण ध्रुव की अंधकारमयी अमावस्या की रात्रि के अंधेरों में गुम जाऊँ। अतः दंड मार मांग कर कठिन परिस्थितियों में जाकर उनका सामना करना चाहता है, क्योंकि उसे पूरा पूरा विश्वास है कि वहाँ भी प्रभु उसे प्रभु का सहारा है। मैं तुम्हारे उजालेपन को अधिक सहन नहीं करना, अधिक अधिक सहन नहीं कर पा रहा हूँ। तुम्हारी ममता की कोमलता भीतर से चुभने सी लगी है। मेरी आत्मा कमज़ोर पड़ने लगी है, क्योंकि अधिक सुरक्षा के कारण वह अपनी योग्यता को पहचान नहीं पा रहा है। वह स्वयं को पाताली अंधेरों की गुफाओं में लापता होने की बात कहता है। अतः अपनी पहचान स्वयं बना पाए, किंतु वहाँ भी प्रभु का सहारा है, यह विश्वास उसे यहाँ है। बार बार भगवान के प्रति कृतज्ञता प्रकट करता है। अंत में फिर से हर परिस्थिति के लिए प्रभु को धन्यवाद देते हैं। कविता की विशेषता इस प्रकार है। इस कविता के माध्यम से जो संदेश कवि ने दिया है कि हर व्यक्ति को आत्मसम्मान पूर्वक जीवन जीना चाहिए। अगर परिस्थितियाँ अनुकूल नहीं हैं तो उसे अनुकूल बनाने के लिए दया का पात्र नहीं बनना चाहिए, बल्कि परिस्थितियों का सामना करके उससे उभरना चाहिए, क्योंकि आपको भगवान ने जैसा भी बनाया है वह उसे प्यारा है और वह अपनी प्रिय वस्तु को कभी बुरा नहीं चाहेगा। यह विश्वास होना चाहिए। गर्बीली गरीबी के अभाव आपको कभी भी हीन भावना का शिकार नहीं होने देंगे तथा मुस्कुराता चाँद कोई भेदभाव नहीं करता, सभी के लिए समान भाव से कांति बिखेरता है। केवल कुछ कर गुजरने की चाह होना चाहिए, अवसर उपलब्ध हैं।
अपनी परिस्थितियों से समझौता करने, निराश होने के स्थान पर कठिनाइयों का सामना करना चाहिए। भगवान सदा आगे बढ़ने वालों की को सीढ़ियाँ देता है। यह कविता आत्मसम्मान को मानव जीवन का गहना बनाने की प्रेरणा देने में समर्थ है। इस प्रकार कविता का सारांश एवं विशेषता यहाँ पूर्ण होती है। अब हम अगले बिंदु प्रश्नोत्तर में जाते हैं। कवि जीवन की प्रत्येक परिस्थितियों को स्वीकार कैसे करता है? सहर्ष। गरीबी के लिए प्रयुक्त विशेषण कौन सा शब्द है? गर्बीली। कवि प्रभु के साथ अपने संबंध कैसे बताता है? गहरा। जो कुछ भी मेरा है वह तुम्हें प्यारा है, इस कथन को स्पष्ट कीजिए। जो कुछ भी मेरा है वह तुम्हें प्यारा है, अर्थात कवि के पास जो कुछ भी उपलब्धियाँ हैं वह उसे प्रिय है। इन उपलब्धियों में वह अपने प्रभु का समर्थन महसूस करता है। कवि अपने दिल की तुलना किससे करता है तथा क्यों? कवि अपने दिल की दिल की तुलना मीठे पानी के झरने से करता है। वह इसमें से जितना भी प्रेम बाहर उंडेलता है उतना ही यह फिर से भर जाता है। कवि प्रभु को अपने जीवन में किस प्रकार अनुभव करता है? कवि प्रभु को अपने जीवन में इस प्रकार आच्छादित अनुभव करता है जैसे धरती पर सदा चाँद मुस्कुराता रहता है। कवि के जीवन पर सदा उसके प्रभु का मुस्कुराता हुआ चेहरा जगमगाता रहता है। कवि ने प्रभु की तुलना किससे की है और क्यों? कवि ने अपने प्रभु की तुलना चाँद से इसलिए की है क्योंकि जिस प्रकार आकाश में हंसता हुआ चाँद अपने प्रकाश से आकाश को नहलाता रहता है, उस पर अपने प्रिय का मुस्कुराता चेहरा अपने अद्भुत सौंदर्य से नहलाता रहता है। कवि क्या दंड चाहता है और क्यों? कवि प्रभु को भूलने का दंड स्वरूप अंधकार में जाना चाहता है क्योंकि उसके अत्यधिक स्नेह के कारण उसकी आत्मा कमजोर पड़ गई है। उसको उसका अपराध बोध उसे से दबा मन यह प्रेम सहन नहीं कर पा रहा है। उसका मन आत्मग्लानि से भर उठता है। कवि अपने जीवन में क्या चाहता है? कवि चाहता है कि उसके जीवन में अमावस्या और दक्षिणी ध्रुव के समान गहरा अंधेरा छा जाए। वस्तुतः वह अपने प्रभु को भूलना चाहता है तथा विस्मरण को शरीर, मुख और हृदय में बसाकर उसमें डूब जाना चाहता है। कवि को क्या सहन नहीं होता? अद्भुत, निश्चल और उज्जवल प्रेम के प्रकाश को उसका मन सहन नहीं कर पा रहा है।
कवि की आत्मा कैसी हो गई है तथा क्यों? कवि की आत्मा अत्यंत कमज़ोर हो गई है क्योंकि वह अत्यधिक स्नेह के कारण पराश्रित हो गया है। यह स्नेह उसके मन को अंदर ही अंदर पीड़ित कर रहा है। दुख से छटपटा छटपटाता किसी अनहोनी की कल्पना मात्र से ही उसका मन कांप उठता है। कवि दंड पाने की इच्छा क्यों रखता है? कवि अकेला रहना सीखना चाहता है। वह गुमनामी के अंधेरों में खोना चाहता है। अत्यधिक स्नेह ने कवि को भीतर से कमज़ोर बना दिया है, इसलिए वह दंड पाना चाहता है। कवि दंड स्वरूप कहाँ जाना चाहता है और क्यों? कवि दंड स्वरूप गहन अंधकार वाली गुफाओं, सुरंगों या धुएँ के बादलों में छिप जाना चाहता है। वह कठोर सजा पाना चाहता है। कवि को जीवन की हर दशा सहर्ष क्यों स्वीकार है? कवि अपने जीवन के सुख, दुख, सफलता, असफलता सभी कुछ खुशी खुशी अपनाते हैं क्योंकि ये उसके प्रभु को अच्छे लगते हैं और उन्हें स्वीकार करना कवि के लिए, अस्वीकार करना कवि के लिए असंभव है। इस प्रकार प्रश्नोत्तर पूर्ण होते हैं। अंत में आपसे निवेदन है कि इस video के लिए अपने अमूल्य सुझाव दें, पसंद करें, शेयर करें, subscribe करें। धन्यवाद।